हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल और इसका नाम है piyush mehta sir ki classes. इस चैनल का एम और इस चैनल का उद्देश्य बहुत simple है, जैसा कि हमारा आज का टॉपिक है बीइंग simple. बीइंग simple आपको लाइफ में आगे जाने में हेल्प करता है और ऐसे ही हमारा चैनल भी आपको आगे ले जाने में हेल्प करेगा। तो हमारा आप ये video पूरा देखें, क्योंकि इस video को देखने के बाद आप अपने आप की इम्पोर्टेंस भी पहचान पाएंगे। दोस्तों, हर बार हम एक्सपर्ट एडवाइस के लिए बहुत सारे लोगों से कांटेक्ट करते हैं। जीवन में बहुत सारी परेशानियों में हम ऐसे लोगों को सर्च आउट करते हैं जो हमको उससे निकाल सकें, और अपने अंदर की आवाज़ सुनने की बजाय हम एक्सपर्ट एडवाइस को लेना ज़्यादा पसंद करते हैं। लेकिन कभी-कभी एक्सपर्ट एडवाइस भी काम नहीं करती है और आपका सिंप्लिसिटी जो होता है वो काम कर जाता है। अब कैसे काम करता है उसके लिए मैं आपको दो स्टोरी सुनाऊंगा, फिर मैं आपको कनेक्ट करूंगा हमारे टॉपिक से जो है बीइंग simple में हेल्प you. तो हमारी पहली स्टोरी जो है वो टेक्निकल स्टोरी है, टेक्नोलॉजी से बेस्ड है। एक बहुत बड़ा ऑटोमोबाइल इंजीनियर एक बहुत सुपरफास्ट कार को डिज़ाइन करता है। लगभग नौ महीने के हार्डवर्क के बाद जब वो उस कार को बना लेता है, उसकी टेस्टिंग कंप्लीट कर लेता है, तो वो उस इंजन के ऊपर अब फाइनली जो बॉडी होती है उसको पूरा फिक्स कर देता है। डिज़ाइन वगैरह जब पूरी कार की कंप्लीट हो जाती है और नेक्स्ट डे कार को जब किसी प्रोग्राम में जाना होता है जो कि उसकी ओपनिंग थी, तो जब उस कार को जिस गेट से निकलना होता है तो गेट की हाइट कार की हाइट से दो इंची छोटी रह जाती है। अब वो जो बहुत बड़ा ऑटोमोबाइल इंजीनियर है वो बड़ा परेशान होता है कि ये गलती उसने कैसे कर दी, कैसे उसने गेट की हाइट नहीं नापी, कैसे उसने कार की हाइट ज़्यादा कर दी, अब क्या इस गेट को तोड़ना पड़ेगा, कैसे इतनी जल्दी सब काम हो पाएगा। वो ये सब सोच रहा होता है। इतने में ही उसके पास में खड़ा हुआ एक सिक्योरिटी गार्ड आता है और बोलता है, सर मैं काफ़ी देर से आपको देख रहा हूँ, आप बहुत परेशान हो। तो वो उससे कहता है कि हाँ, कि कार मुझे इस गेट से बाहर निकलनी है और मुझे अब लग रहा है कि मुझे गेट तोड़ना पड़ेगा, तो क्या तुम इस गेट को तोड़ने में मेरी हेल्प कर सकते हो? तो सिक्योरिटी गार्ड उससे कहता है, नहीं सर, गेट तोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, कार आपकी ऐसे ही बाहर आ जाएगी। तो वो जो एक्सपर्ट इंजीनियर है वो काफ़ी सोच में पड़ जाता है, बोले यार ऐसा कैसे? तो उससे पूछता है कैसे बाहर आएगी? तो वो कहता है सर आप कार के चारों पहियों की हवा निकाल दो, कार की हाइट अपने आप तीन इंची कम हो जाएगी, तो इस गेट में जो आपका दो इंच का डिफरेंस है वो कवर हो जाएगा। तो इंजीनियर वैसे ही करता है और वो कार बड़े आराम से बिना गेट को तोड़े बाहर आ जाती है। तो वो जो उसकी simple problem थी जिसका वो expert solution ढूंढ रहा था, उसका simplesolution अवेलेबल था, लेकिन परेशानी के कारण वो उसको फाइंड आउट नहीं कर पाया।
तो कभी-कभी हमारी लाइफ में भी ऐसा होता है, हम परेशान होते हैं तो हम सोचते हैं कैसे बाहर निकलें, लेकिन आप ध्यान रखिएगा कि जितनी भी पड़े, बड़ी परेशानी होगी उससे बाहर निकालने का रास्ता बहुत आसान होगा और वो आपके पास होगा। आप अपने दिमाग को स्थिर रख के उसकी ओर विचार करें। एक और स्टोरी इसी से कनेक्ट करके मैं आपको बताता हूँ कि हमेशा एक्सपर्ट होना ज़रूरी नहीं है। कभी-कभी एक कॉमन सेंस नाम की जो चीज़ होती है लाइफ में वो भी बहुत काम करती है। तो दोस्तों ये एक ओल्ड एज स्टोरी है। एक राजा था जो काफ़ी बुद्धिमान था, इंटेलिजेंट था, लेकिन उसका एक पाँव और एक आँख जो थी वो सही नहीं थी। मतलब वो एक आँख से काना था और एक पाँव से विकलांग था। उसकी प्रजा उससे बहुत प्यार करती थी। सब उससे कहते थे राजा जी आपकी एक भी चित्र नहीं है, आपका एक भी पोर्ट्रेट नहीं है, भविष्य में हम किसको दिखाएंगे कि हमारे इतने अच्छे राजा हुए थे। तो वो कहता नहीं, चूँकि मेरा पाँव ऐसा है, मेरी आँख ऐसी है, तो मेरा फ़ोटो अच्छा नहीं बनेगा, तो मैं अपना कोई फ़ोटो नहीं बनवाऊंगा। लेकिन बहुत बार कहने के बाद राजा तैयार हो जाता है, पर वो कहता है मेरी एक शर्त है कि मेरा फ़ोटो ऐसा बनना चाहिए जिसमें मेरी कमियां ना दिखें। तो सब कहते हैं इसमें कौन सी बड़ी बात है, ये तो हो जाएगा। तो राजा कहता है एक और शर्त है। बोले क्या? बोले झूठ भी नहीं बोलना है। तो घोषणा होती है, आसपास से सब बड़े-बड़े पेंटर आते हैं, एक्सपर्ट पेंटिंग करने वाले आते हैं। राजा उनको अपनी दोनों कंडीशन बताता है, खड़ा होता है, बोलता देखिए मेरे जैसा एक पोर्ट्रेट बनाना है और काफ़ी अच्छा बनाना है, लेकिन आपको सच भी नहीं छुपाना है। तो अब सारे एक्सपर्ट पेंटर जो होते हैं वो बड़े निराश होते हैं। बोले यार अगर सच नहीं छुपाएंगे तो फिर अगर काना राजा और लंगड़ा राजा तो फ़ोटो में अच्छा दिखने से रहा, तो राजा को पसंद नहीं आएगा, तो इनाम की जगह हमको सज़ा भी मिल सकती है। तो जितने भी एक्सपर्ट थे वो सब हार मान जाते हैं और वो कहते हैं कि राजा जी ये काम तो हमसे नहीं होगा। तो राजा पूछता है भीड़ में से कि ये सारे एक्सपर्ट पेंटर तो नहीं बना पा रहे, क्या आप में से कोई ऐसा है जो मेरी ऐसी पेंटिंग बना सके जिसमें सच भी रहे और मेरी कमियां भी छुप जाए? तो एक छोटा सा बच्चा कहता है राजा जी मैं बना सकता हूँ। तो सभी लोग बड़े सरप्राइज होते हैं। तो राजा उससे कहता है ठीक है तुम बनाओ। तो वो स्टार्ट करता है। काफ़ी देर के बाद में वो एक पोर्ट्रेट बना लेता है और जब वो राजा को दिखाता है तो राजा बड़ा खुश होता है, क्योंकि राजा जो चाहता था उस पोर्ट्रेट में वो था। न राजा लंगड़ा था, न राजा काना था और न उस चित्रकार ने झूठ बोला। तो दोस्तों उसने करा क्या, तो उस बच्चे ने एक घोड़े के ऊपर बैठे हुए राजा का चित्र बनाया और घोड़ा जो है आप समझिए इस तरफ से जा रहा था और हम इस तरफ से देख रहे थे, तो हमको राजा की उस डायरेक्शन से सिर्फ एक पाँव और एक आँख ही दिख रही थी। कहने का मतलब चित्रकार ने झूठ भी नहीं बोला और राजा की कमियां भी छिप गई। तो इतनी आसान समस्या का आसान रास्ता उस बच्चे ने ढूंढ लिया जिसको एक्सपर्ट नहीं ढूंढ पाए।
सो, दोस्तों ये तो हमारी स्टोरी थी। अब हम आते हैं इसके मॉरल पे। तो the motto of the story is very simple that in life if you want to succeed, अगर आप लाइफ में सक्सेसफुल होना चाहते हैं, अगर आप लाइफ में आगे जाना चाहते हैं, तो आप एक्सपर्ट बनने का इंतज़ार न करें। आप जहां हैं आप एक्सपर्ट हैं। आप अपनी राय को हमेशा रखें। हो सकता हो कि आपकी राय से ही आपकी समस्याएं ख़त्म हो सकती हो। तो आप किसी भविष्य का वेट न करें कि आप एक्सपर्ट हो जाएंगे तो ये काम कर पाएंगे, आप एक्सपर्ट नहीं हैं तो आप ये काम नहीं कर सकते। नहीं, being simple is very useful to be successful. मतलब अगर आप simple हैं, अगर आप ठंडे दिमाग से सोच सकते हैं, तो यही इनफ है सक्सेसफुल बनने के लिए। Okay guys, that's it for today. तो अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो इसको लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.